एक छोटे से गांव में दो दोस्त थे, रामू और श्यामू। रामू एक गरीब किसान का बेटा था, जबकि श्यामू गांव के सबसे अमीर व्यापारी का बेटा था। दोनों की परवरिश अलग अलग वातावरण में हुई थी, लेकिन उनकी दोस्ती बहुत गहरी थी। रामू का परिवार अत्यंत संघर्षशील था। उनके पास थोड़ी सी जमीन थी जिस पर वे खेती करके अपना गुजारा करते थे। रामू के पिता हर सुबह सूरज उगने से पहले खेत में काम करने चले जाते और देर रात तक मेहनत करते। रामू भी अपने पिता की मदद करता और साथ ही स्कूल भी जाता। वह पढ़ाई में बहुत होशियार था और हमेशा अच्छे अंक लाता। दूसरी ओर श्यामू के पास किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी। उसके पिता के पास बहुत सारा पैसा और जमीन जायदाद थी। श्यामू की हर ख्वाहिश पूरी की जाती थी और उसे किसी चीज़ की कमी नहीं महसूस होती थी। लेकिन एक चीज़ थी जो श्यामू के पास नहीं थी, वह थी संतोष और खुशी। श्यामू को हमेशा किसी न किसी नई चीज़ की चाहत होती थी। उसके पास नए कपड़े, खिलौने और गैजेट्स थे, लेकिन फिर भी वह कभी संतुष्ट नहीं होता था। रामू और श्यामू की दोस्ती इस तरह की थी कि वे एक दूसरे की जिंदगी की हकीकत से वाकिफ थे। एक दिन रामू के पिता बीमार पड़ गए। परिवार की आर्थिक स्थिति पहले से ही कमजोर थी और अब उनके पास इलाज के लिए पैसे नहीं थे। रामू ने हिम्मत नहीं हारी। उसने गांव के लोगों से मदद मांगी, लेकिन जितनी मदद मिली वह नाकाफी थी। फिर उसने श्यामू से मदद मांगने का फैसला किया। श्यामू ने रामू की हालत देखी और उसकी मदद करने का वादा किया। उसने अपने पिता से बात की, लेकिन उसके पिता ने मदद से इनकार कर दिया। श्यामू बहुत दुखी हुआ, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसने अपनी जेब खर्च से जो भी पैसे बचाए थे वह सब रामू को दे दिए। रामू ने उन पैसों से अपने पिता का इलाज करवाया और उनके पिता धीरे धीरे ठीक होने लगे। रामू ने श्यामू का धन्यवाद किया और कहा, तुमने मेरी सबसे कठिन समय में मदद की, मैं यह कभी नहीं भूलूंगा। समय बीतता गया और दोनों दोस्त अपने अपने रास्ते पर बढ़ते गए। रामू ने अपनी पढ़ाई पूरी की और एक अच्छी नौकरी पाई। उसने अपनी मेहनत और लगन से अपनी और अपने परिवार की जिंदगी को बेहतर बनाया। दूसरी ओर श्यामू को अपने पिता के व्यवसाय को संभालना पड़ा। उसने भी मेहनत की, लेकिन उसे कभी वह संतोष और खुशी नहीं मिली जो रामू के पास थी। एक दिन श्यामू ने रामू से कहा, तुम्हारे पास सब कुछ नहीं होते हुए भी तुम हमेशा खुश रहते हो और मैं सब कुछ होते हुए भी संतुष्ट नहीं हूँ। इसका राज क्या है? रामू ने मुस्कुराते हुए कहा, दोस्त, खुशी और संतोष बाहरी चीजों में नहीं बल्कि हमारे अंदर होते हैं। मैं जो भी करता हूँ उसमें दिल से मेहनत करता हूँ और अपने परिवार और दोस्तों के साथ समय बिताता हूँ। यही मुझे सच्ची खुशी देती है। रामू ने रामू की बात को ध्यान से सुना और समझा।
उसने धीरे धीरे अपनी जीवन शैली में बदलाव किया। उसने अपनी संपत्ति का उपयोग जरूरतमंदों की मदद के लिए करना शुरू किया और अपने दोस्तों और परिवार के साथ अधिक समय बिताने लगा। रामू और श्यामू की कहानी गांव में एक मिसाल बन गई। दोनों ने अपनी जिंदगी में कई कठिनाइयों का सामना किया, लेकिन उन्होंने अपने दोस्ती और मेहनत के दम पर सब कुछ हासिल किया। इस कहानी ने गांव के अन्य लोगों को भी प्रेरित किया कि वे अपने जीवन में संतोष और खुशी को प्राथमिकता दें और अपने मित्रों और परिवार के साथ अच्छे संबंध बनाएं। इस तरह रामू और श्यामू की कहानी हमें यह सिखाती है कि असली खुशी और संतोष पैसे और संपत्ति में नहीं, बल्कि हमारे रिश्तों, हमारी मेहनत और हमारी संतोष में है। यह कहानी हमें यह भी बताती है कि सच्चे दोस्त कभी भी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ते और मुश्किल समय में एक दूसरे की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं।
एक घने जंगल के किनारे पर बसे छोटे से गांव में एक मेहनती आदमी रहता था। उसका नाम रामू था। एक दिन उसे जंगल में लकड़ी काटने का काम मिला। वह बहुत खुश हुआ क्योंकि उसे मेहनत करना पसंद था और उसे अपने काम में निपुणता दिखाने का एक मौका मिल गया था। पहले दिन रामू बड़े उत्साह और जोश के साथ जंगल में गया। उसकी कुल्हाड़ी नई थी और उसकी धार तेज थी। उसने पूरे दिन मेहनत की और आठ पेड़ काटे। शाम को जब वह गांव लौटा तो सभी ने उसकी तारीफ की। लोग कह रहे थे, रामू, तुमने तो कमाल कर दिया। आठ पेड़ एक दिन में काट लेना आसान काम नहीं है। रामू को ये सुनकर बहुत गर्व हुआ। उसने सोचा कि अगर वह इसी तरह मेहनत करता रहा तो वह और भी ज्यादा पेड़ काट सकता है और अच्छी कमाई कर सकता है। अगले दिन वह फिर से जंगल में गया, लेकिन इस बार उसने देखा कि पेड़ काटने में पहले जैसा मजा नहीं आ रहा है। कुल्हाड़ी चलाने में उसे ज्यादा मेहनत करनी पड़ रही थी। फिर भी उसने मेहनत जारी रखी और इस दिन उसने पांच पेड़ काटे। जब वह गांव लौटा तो वह थोड़ा थका हुआ और परेशान था। गांव वालों ने फिर भी उसकी तारीफ की, लेकिन इस बार रामू के चेहरे पर पहले जैसी खुशी नहीं थी। उसने सोचा कि शायद वह थक गया है और अगले दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। तीसरे दिन वह फिर से जंगल में गया, लेकिन इस बार उसका हाल और भी बुरा था। पेड़ काटने में उसे बहुत मेहनत करनी पड़ी और वह सिर्फ दो पेड़ ही काट सका। अब वह सच में चिंतित हो गया। वह सोचने लगा कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। पहले दिन तो उसने आसानी से आठ पेड़ काट लिए थे, फिर अब इतनी कठिनाई क्यों हो रही है? चौथे दिन जब वह जंगल में गया तो उसकी हालत और भी खराब हो गई। उसने पूरे दिन में सिर्फ एक ही पेड़ काटा। अब उसकी हिम्मत टूट चुकी थी और वह बेहद उदास हो गया। वह जंगल में ही बैठ गया और सोचने लगा कि आखिर क्या गलती हो रही है। उसी समय उसका मालिक, जो जंगल में काम की देखरेख करने आया था, ने रामू को उदास बैठे देखा। उसने पास आकर पूछा, रामू, क्या हुआ? तुम इतने उदास क्यों हो? रामू ने अपनी स्थिति बताते हुए कहा, मालिक, पहले दिन मैंने आठ पेड़ काटे थे, लेकिन अब मेरी हालत ऐसी हो गई है कि मैं सिर्फ एक ही पेड़ काट पा रहा हूं।
मेरी मेहनत में तो कोई कमी नहीं है, फिर भी ऐसा क्यों हो रहा है? मालिक ने उसकी बात ध्यान से सुनी और फिर मुस्कराते हुए पूछा, रामू, क्या तुमने अपनी कुल्हाड़ी की धार तेज की है? रामू ने हैरानी से कहा, नहीं मालिक, मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया। मालिक ने समझाते हुए कहा, देखो रामू, हर काम में मेहनत के साथ साथ समझदारी की भी जरूरत होती है। अगर तुमने अपनी कुल्हाड़ी की धार तेज नहीं की है तो पेड़ काटना मुश्किल हो जाएगा, चाहे तुम कितनी भी मेहनत कर लो। तुम्हें समय समय पर अपनी कुल्हाड़ी की धार तेज करनी चाहिए ताकि तुम्हारी मेहनत का पूरा फल मिल सके। रामू ने मालिक की बात समझी और तुरंत अपनी कुल्हाड़ी की धार तेज करने लगा। उसने सोचा कि वह केवल मेहनत ही कर रहा था, लेकिन उसने यह ध्यान नहीं दिया कि उसकी कुल्हाड़ी की धार धीरे धीरे कुंद हो रही थी। धार तेज करने के बाद रामू ने अपनी कुल्हाड़ी की चमक देखी और उसे लगा जैसे उसकी कुल्हाड़ी नई हो गई हो। अगले दिन जब वह फिर से जंगल में गया तो उसने पहले दिन की तरह ही उत्साह के साथ काम किया। इस बार उसने बिना किसी मुश्किल के आठ पेड़ काट लिए। अब उसे समझ आ गया था कि सही तरीके से और सही दिशा में मेहनत करना कितना जरूरी है। इस प्रकार रामू ने न केवल अपनी मेहनत से सफलता हासिल की, बल्कि एक महत्वपूर्ण सीख भी कि मेहनत और समझदारी के साथ किए गए काम का फल हमेशा मीठा होता है। सीख: सुनियोजित तरीके से कार्य करें, सही दिशा और सही तरीके से मेहनत करें।